यूटूब के लेटिस्ट वीडियोज, ब्रेक आउट स्टॉक्स और जो कुछ भी मैं यहां सेयर नहीं कर पा रहा हूँ, साथ साथ स्टॉक मार्केट ये लेटिस्ट न्यूज के लिए टेलिग्राम चैनल को जरूर जोईन करें, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्सन में है, सा इस्ट रूप से आपको काफी बेटर रिटर्न मिलेगा लॉक टर्ण इंवस्ट्मेंट में, लेकिन दोस्तों वीडियो में आगे पहने से पहले बता दें, कभी भी आपको और टाइम हाई मार्केट में इंवस्ट नहीं करने चाहिए, दिखें मार्केट और टाइम हाई पर पर है निफ्टी, तो इस तरह के हाई मार्केट में अगर आप इंवस्ट करते हैं, तो मार्केट में अगर कभी कोई बड़ा पॉल आता है, मतलब बड़ा क्रेक्सम होता है, जैसे थौजिंट फॉइंट फॉइंट का, तो फिर आपका पोट्फोलियो के जो स्टॉक है, वो किसे से उधार लेकर के, किसे से कर्द लेकर के, और लॉन लेकर के इंवस्ट नहीं करना चाहिए, जो कि आपके लिए बहुत बड़ी पड़ेशानी उत्पन कर सकती है, तो इस वीडियो में जो हम पांच स्टॉक का बात करेंगे, उसमें से जो पहला स्टॉक है, वो है जू और जो मोमेंटम होना चाहिए, उसमें आना चाहिए, तो यह स्टॉक आपको काफी अच्छा ग्रोथ है देगा लॉं टर्म है, मार्केट केप के बात करें, 54,000 क्रोड का मार्केट केप है, मतलब कंपनी एक लार्ज क्या कंपनी है, और वेल स्टेबलिज अतने बिजनेस में साथी साथ बाते हैं, डिप्रे इल्ल का 0.15% डिप्रे इल्ल है इस स्टॉक का, साथी बाते हैं, रिटार्न कैपिल इंप्ला, रिटार्न उनिकोडी दोनों 15% से जादा है, तो इस परामेटर्स पे भी स्टॉक काफी अच्छा है, प्रमोटर सोल्डिंग 41.9% है, थोड़ा स उसमें काफी स्टेबल है, तबी कंपणि काफी स्टेवल रूप से प्रफॉरम कर पाईगी, साथी बात करें, डेकलबक्रटी 1.12 का, directions कलोगा रिट थेंट स्टॉक का, अब ने चरॉक करता है, हर प्रमोटर के यह कंपनि का पीप्रिर Simply apply system बेख रही है, हघ पारमेट प्र जो टॉप लाइन और बॉटम लाइन ग्रोथ है ते लिखे टॉप लाइन ग्रोथ चार्स दूबीस क्रोड का था जहां से बढ़कर की वोच पा 3,300 क्रोड का और नेट प्रोफिट की बात ने थोजार दसमें ता 33 क्रोड का जो की बढ़कर हो चुका है यहां पर 232 क्रोड का ग्रोथ बहत्री है प्रोटन लाइन ग्रोथ काफी बहत्री है प्लात का स्टेग यहां ठोरा सा डिंप्री रटार में 44.94 परिषे धना की स्टेक और थोड़ा सा प्रोंटर सेख घटा है एक अपना स्टेक बढ़ाया है इस कंपनी में डियाइस का स्टेक भी बढ़ा है 10% हो चुका है और पप्निक का स्टेक इसमें थोड़ा सा डिक्रीज हुआ है तो ही बात करें करें के technical चार्ट का तो दीखें गिरावट जो कर सकते हैं अगला स्टॉक है मुथोद फाइनस यह काफी बहतीन स्टॉक है मार्केट के एक 61,000 कुर्ट का है और बात के डिवन इंट का 1.30 परसंट का डिवन इंडिल लिए तो डिवन इंडिल भी काफी सांदार है रिटारों केपिल इंप्लाइ डिटारों और इक्यूटी य तो जो फाइनस से लिलेटेट स्टॉक है उसमें हम डेट टू इक्यूटी नहीं देखते हैं बल्कि यह कापनी जो एक मुखरूप से काम करती है यहां पर सर्वी सेक्टर में हैल्थ केर सेक्टर में रियल स्टेट में मतलब यह फाइनस करती है जैसे गोल्ड लाउन हो गया सब्सक्राइब में था फूर्ट ऑजिन थी हंड़िघृट क्रूर का जहां से इंक्रीज होकर पूचवा है दो हजार इकिसमें यहां फृष्ट कर चुका है दो हजार नहीं एक्तरी है टॉप लाइन ग्रोथ है जबर्दास थे आपो ही बात करें करें कपनी का ठीक्रीघ को क्रोड का हर फाइप रहत है स्टैक कहिए है रहे सिर्ट कांश्य ने पर्ज्ट कर टाई चेफ यहां सब हुआ है में उसके पर बात करें इसके टेखनिकल चांड चाहर चोंट है और सब्सakahरे में स्टॉक में दिखाया है तो आप इसमें बाइंग कर सकते हैं अगर इसके नीचे आता है तो और ज्यादा आपको इंगेस्ट करना चाहिए क्योंकि इस तद कंपनियों के बिजिनस तो काफी स्टेबल है उसके बाद जो अगला कमपनी हैं और य कंपनी है मार्केटे सबउसरा परोड़ करों करने मोद्क नहीं है युशय फिसके ह। ब्यापता ब्युकोष क्रू क्रूर कमादर 1.4 क्रूर करेंट है says कोई डिट नहीं को कपनी एक लाज्सकेप कंपनी है सासाथ कंपनी के पास रिचार्ट तूथ वाज़ फोड़निट को रुखा है था हर प्रामेटर्स पर कंपनी काफी बहतरी दिख रही है यह कंपनी एक लिडिंग आइटी कंपनी है और टॉप टॉइंटी इंडिया सॉप् कंपनी के इन सारी स्कंटी में सब्सेटी कंपनीयां वर्क करती है इस तरह कंपनी का बिजनेस का कफी बिल्स टेबल और डिखर सिफाइड है और बात करें टेकनिकल चार्ट का तो पर काफी सॉलिड विग्राइब यहां पर जो स्टॉप में गिरावट आया था तो मात वन स्टॉपीज के निचे मिला था जहां सी वन साइड मोमेंटम दिखाया और अपी स्टॉप 5,000 के ऊपर पेड़ कराया तो काफी बहतीरी मिल्टम दिखाया अपने वी इन्वेस्टर को तो जब भी स्टॉप घिरावट विए तो आप इसमें इन्वेस्ट करतें लॉंटर में पर निचे रोप से काफी बहतीरी टीटर प्राफ्थ होगा उसके पाद जो अगले स्टॉक है वह है टाइटन काफी जबरतस रस्टॉक है और बात करें टाइटन का तो दिके टाइटन काफी विल्टम ब्रांड है हमारे इंडियेट के लिए क्योंकि यह जोली सेक्टर में क क्यों सेक्टर में काम करती है कई सारे कमपनियों की प्रोडेक्ट हैясgenerationि के लिए अपने प्रोड़क्ट के लिए वेजान शाती है तो यसे कमपनि-त sources of काफ बैतरी व्युक्त करते हैं आपको जरूरू रूप से इनिवेट करना चाहिए अगर मार्केट के पही बात हैं अग्टी थाउजट क्रोड का मार्केट के पैफ है है मतलब एक ग्लूचीप कंपनी है और डिप्रेंटी जिरो पाइंट टू जीरो परसेंट का है पर्मोटों से 52.9 परसेंट है कोई भी से प्लिज नहीं है और रिटर्न अपर रिटर्न एक्विटी दो अथर्टी परसेंट यह भी काफी बेटीन है मतलब उत्रा बेटीन नहीं लेकिए फिर और काफी अचाय थोड़ा सी हाप प्रूफिट में डिक्राइन हुआ इसलिए आपको यह रिटर्न और क्याप्रेंट रिटर्न एक्विटी थोड़ा सा कम होता हुआ दिख रहा है देक्विटी की बात करें 0.75 का है काभी मतलब वेटन क्पनी है और टॉटल और कामगी मतलब निकंतीर नहीं हुआर एक तो टॉप लाइन और बॉटम लाइन ग्रोथ का सेल्स ग्रोथ देखिए 2010 में था 4,700 क्रोड का सेल्स जो की बढ़के हो गया 21,600 क्रोड का सेल्स नेट प्रोफिट की बात के है 2010 में था मात्र 250 क्रोड का नेट प्रोफिट जो की बढ़के हो चुका है यहां पर 284 क्रूर का और बीच में तो 2020 में पंद्रा सो क्रूर को पुछ पा था तो यहां पर टॉप लाइन ग्रोथ काफी जबरदस्त है अगर इंवेस्टर की बाद है प्रमोटर्स होलिंग लगाता कॉंस्टेंट है क्योंकि टाटा गुरूप की कंपनी ऐसे भी काफी वेल कर आया है और वहीं पर पब्लिक एस्टिक भी थोड़ा सर डिक्रीज हुआ है लॉंग टर्म में अगर बात करें सेर्प्रैस का चार्ट का तो यहां पर जो गिरावात आया था पैंडिमिक में यहां पर यह स्टॉक मात्र एट हंडेट थर्टी रूपीज के नीचे मिला था और अभी यह स्टॉक 2,000 के ऊपर टेट कर रहा है इतना बहत्रीन और इतना घजब स्टॉक है तो कभी भी गिरावात मिले तो जरूर इनिवेस्ट कीजिए अगले स्टॉक है स्टॉक है मार्केट के वन लाग 49,000 क्रोड का है और बात करें कपनी के डिवरेल का 0.27 परसंट डिवरेल है रिटॉर्ण के प्रमोटर इकुटी 50 परसंट से ज्यादा है और साथ यह साथ प्रमोटर सोली 52.8 काफि बहत्री प्रमोटर्स का स्टेक है इसमें आपर प्लिज प क्रोड से भी ज्यादा तो असार इस कंपनी डेट पे कर सकती है नेट क्रोफिट 1180 क्रोड का है तो कंपनी हर क्रमोटर से काफी बहत्री दिख रहे है अगर टॉप लाइन बॉटम लाइन ग्रोथ की बात करें तो टॉप लाइन ग्रोथ सेल्स 14,000 क्रोड का 13 में जो कि करें हो चुका है 1361 क्रोड का यहां पर टॉप लाइन और बॉटम लाइन ग्रोथ दो काफी जवर्दस्त है बात करें वहीं इंडेस्टर सेक्षन का तो यहां पर प्रमोटर का स्टेक डिक्रीज हुआ है मात 53.84 परसें रहा है वहीं एपाइस का स्टेक काफी इंक्रीज हु अब बात करें कंपनी के चार्ट का तसेर प्राइस का चार्ट काफी सॉलिड है यहां पर गिरावट में स्टॉक काफी सस्ते प्राइस में मिलना था मात 340 रूपेज और यहां से स्टॉक वन साइड ही मुवमेंटम देखा और अभी स्टॉक मिलना है 737 रूपीज पर तो का 750 के नीचे तो उतना आप बाय करते जाए क्योंकि स्टॉक फनामेटली काफी जबरतास है तो गिरावट में जितना मिले उतना बहतर है तो यह पांच स्टॉक थे जो कि आपके पोर्टफोलियो में निस्थित रूप से होना चाहिए अगर आप लॉंग टर्म के लिए इंव इसी तरूप से आपको इस स्टॉक से एजिट कर जाना है जब स्टॉक मार्केट आप अंसर्स रूप से नहीं है तभी आपको यहांपा बहतर रिटर्ण मिल सकेगा तो ऐसे ही एजुकेशन और इंफॉर्मेटिव वीडियो के लिए चैनल को सस्क्राइब कर लेजिए इस व